हे my family, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आप अपने पार्टनर के साथ हैं तो क्या आपके पार्टनर का और आपका मिलना कोई संजोग है या ऊपर वाले ने, भगवान ने या फिर डिवाइन universe ने ही आपको मिलाया है। तो इस वीडियो में मैं आज आपको तीन संकेत बताने वाली हूँ। तो पहला संकेत, जब भी आपका पार्टनर आपके सामने होता है और आपको एक अट्रैक्शन फील होता है। अट्रैक्शन फील होने का मेरा मतलब है कि उस इंसान के सामने, पर्टिकुलर उस इंसान के सामने अगर आपको कुछ अलग फीलिंग्स पैदा होती हैं, अट्रैक्शन एक अलग फील होता है, आप उसकी तरफ चुंबक की तरह खींचे जाते हैं, तो आपको ये चीज़ समझनी है कि आपको universe ने ही मिलाया है। अब बात करते हैं, देखिए हम किसी भी इंसान को या किसी भी लड़की को देखते हैं तो अट्रैक्ट हो जाते हैं, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ होती है कि जब आप किसी इंसान की शक्ल देखे बिना, उसकी पर्सनैलिटी देखे बिना, आप उसके बारे में जाने बिना कि उसका नेचर कैसा है, वो अच्छी है या बुरी है, अच्छा है बुरा है, उसको सब कुछ जाने बिना आपके लिए अननोन पर्सन है वो, लेकिन फिर भी आपका अट्रैक्शन चुंबक की तरह बढ़ता ही जाता है, आप में मैग्नेटिक अट्रैक्शन होता है। तो ये चीज़ आपको समझनी है कि आपका जो अट्रैक्शन है वो सिर्फ अट्रैक्शन नहीं है, ये universe को मिलाने की एक टेक्निक है। क्योंकि देखिए दो इंसान जब मिलते हैं तो फिज़िकल अटैचमेंट की ही रिक्वायरमेंट होती है, लेकिन जब ऊपर वाले ने यानी कि भगवान ने, डिवाइन ने आपको मिलाया होता है तो वहाँ पर फिज़िकल अट्रैक्शन नहीं होता है, आपको वहाँ पर फिज़िकल रिक्वायरमेंट नहीं होती है। ये बहुत लास्ट का पॉइंट होता है आपके लिए। आप सिर्फ उस इंसान की तरफ खींचे जाते हैं चुंबक की तरह। जिस तरह चुंबक के सामने कोई भी लोहे की वस्तु रख दी जाती है और बिना किसी और टेक्निक के वो अपने आप ही उसकी तरफ खींचा जाता है, तो उसी तरह से ये रिलेशनशिप होता है। जब आपको आपकी लाइफ में ऊपर वाले ने भेजा है किसी को, तो आप बिना उसकी शक्ल देखे, बिना कोई रिक्वायरमेंट के उसकी तरफ खींचे चले जाते हैं। अब भले ही चाहे उसकी पर्सनैलिटी कम हो, चाहे वो कम सुंदर हो, एंड उस इंसान के साथ रहने से आपको इतना फ़र्क पड़ता है कि जब भी आप उसके साथ रहते हैं तो आपको हैप्पी फील होता है, आपको सिर्फ और सिर्फ हैप्पीनेस फील होती है। आपको ऐसा लगता है कि आप बिल्कुल सुरक्षित जोन में हो, सेफ जोन में हो, किसी भी तरह का डर, किसी भी तरह का भय या संकोच आपके मन में नहीं रहता है। आपको ऐसा लगता है कि आपका जो घर है वो यही है, यानी कि वो पर्टिकुलर इंसान, चाहे लड़की हो या लड़का, वो आपका घर है, आप उसमें बिल्कुल सेफ हो, आपको कोई भी किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं हो सकती। ये चीज़ आपको महसूस होती है जब universe आपको किसी इंसान से मिलाता है। ये भगवान के ही कुछ संकेत होते हैं। अब बात करते हैं दूसरे संकेत के बारे में। अक्सर आपने देखा होगा कि रिश्ते बनते हैं और टूट जाते हैं, भले ही उनको ज़्यादा वक्त नहीं होता, लेकिन वो रिश्ते जो टूट कर भी नहीं टूट पाते हैं वो डिवाइन वाले रिश्ते होते हैं, यानी कि उन रिश्तों को भगवान ने, universe ने मिलाया है।
अक्सर आप देखते हो कि आपके बीच में कभी-कभी ऐसी कोई बात हो जाती है या फिर कुछ छोटी-छोटी तू-तू मैं-मैं हो जाती है जिसकी वजह से आपका रिश्ता टूट जाता है। लेकिन अगर ऐसा होने के बाद आपका रिश्ता नहीं टूट रहा है या आपके बीच में ब्रेकअप हो जाता है, फिर आप एक हो जाते हो, यानी कि जब भी आपका ब्रेकअप होता है, आपके और आपके पार्टनर के बीच में बातचीत बंद होती है, तो उसके कुछ समय के बाद आपको ये चीज़ देखने को मिलती है कि आपका जो रिलेशनशिप है वो एक लेवल स्ट्रॉन्ग और ज़्यादा हो जाता है। यानी कि इतना सब होने के बाद भी आपका रिश्ता नहीं टूटता है, आप फिर से एक हो जाते हो। अब एक होने का चाहे कोई भी कारण हो, लेकिन आपके बीच में ब्रेकअप नहीं हो रहा है, तो आपको ये संकेत मानना है कि भगवान ने ही आपको मिलाया है। क्योंकि अक्सर आपने देखा होगा जब दो इंसान के बीच में कम्युनिकेशन बंद हो जाता है, कोई कॉन्वर्सेशन नहीं रहती है, तो वो रिश्ते फिर ज़्यादा दिन तक नहीं टिक पाते हैं। लेकिन इतना सब होने के बाद आपकी बातचीत बंद है, आपके बीच में कोई कॉन्वर्सेशन नहीं है, कोई कम्युनिकेशन नहीं है, फिर भी आप एक दूसरे से बंधे हुए हो। एक डोर है जो आपको अपनी ओर खींचे रखती है, जोड़े रखती है, और इतना होने के बाद भी रिश्ता आपका नहीं टूट रहा है, तो आपको समझना है कि ये ऊपर वाले का संकेत है कि universe ने, डिवाइन ने ही आपको मिलाया है। और बात करते हैं तीसरे संकेत की। जब भी आपको ऐसा लगता है कि आपका पार्टनर मुसीबत में है और वो सच में ही कोई सी मुसीबत में होता है, यानी कि आपको उसकी परेशानी पहले से ही फील हो जाती है, भले ही आप उसके पास हो या ना हो, लेकिन अपने पार्टनर के ऊपर आने वाली किसी भी प्रॉब्लम, किसी भी मुसीबत या संकट का आपको पहले से ही अंदाज़ा हो जाता है कि आपके पार्टनर के ऊपर ये मुसीबत आने वाली है। आप उस चीज़ को ऑटोमेटिक फील कर लेते हो, चाहे आप दो इंसान अलग-अलग हो, लेकिन आपकी आत्माएं एक होती हैं। आप उस इंसान को फील कर सकते हो, उस पे आने वाली अच्छाइयों को फील कर सकते हो एंड आने वाली बुराइयों को आप पहले से ही फील कर सकते हो। तो आपको एक चीज़ तय माननी है कि universe आपको मिलाना चाहता है, आपके रिश्ते को इसी तरह से बनाए रखना चाहता है और भी स्ट्रॉन्ग करना चाहता है। क्योंकि अक्सर आपने देखा होगा कि जब रिलेशनशिप में दो इंसान रहते हैं, जिस इंसान के ऊपर कोई प्रॉब्लम आती है, भले ही उसको ही ना पता हो कि उसके ऊपर कोई प्रॉब्लम आने वाली है, लेकिन उसके पार्टनर को इस चीज़ का आभास हो जाता है कि मेरा पार्टनर है वो किसी मुसीबत में पड़ने वाला है, और उससे पहले आप कोई ना कोई सॉल्यूशन निकाल लेते हो। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ होती है कि किसी भी चीज़ का, आने वाली चीज़ का आपको पहले से ही आभास हो जाए, और ख़ास तौर से उस इंसान को जब दो शरीर अलग-अलग हो, लेकिन आपके पार्टनर को अलग-अलग शरीर होने के बाद भी आपकी सारी चीज़ें फील हो रही हैं, तो आपको ये समझना है कि भगवान ने आपको एक दूसरे के लिए बनाया है। चाहे आपका शरीर अलग-अलग है, लेकिन आपकी आत्माएं पहले से ही जुड़ी हुई हैं। universe चाहता है कि आप मिलो, डिवाइन चाहता है कि आप मिलो। तो इस तीन तरह के संकेतों के थ्रू आप ये चीज़ पता लगा सकते हैं कि डिवाइन आपको मिलाना चाहता है, universe आपको मिलाना चाहता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।